हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आपका toptak पर, जहां हम आपको toptak पढ़ाएंगे, toptak पहुंचाएंगे। तो गाइज आपकी शिफ्ट वाइज सीरीज चल रही है आरआरबी ग्रुप आर group D की। जल्दी से फटाफट से आ जाओ। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो जल्दी से फटाफट से आ जाइए। गुड इवनिंग सभी को। तो शुरू करते हैं, एक सेकेंड, तो शुरू करते हैं आपका क्वेश्चंस। हाँ तो भाई ये देख लो, एक आपकी छः घंटे की लगातार पूरा सिलेबस आने वाला है आपका। महा मैराथन होने वाली है कल रात सात बजे से, तो सारे के सारे जुड़ जाना रात को सात बजे से, आपको कल शाम सात बजे से, ठीक है। तो आओ देखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन है आपका, वनस्पतिक प्रसारण के माध्यम से विकसित नहीं होने वाला पौधा डैश है। जल्दी से बताओ। वेरी गुड, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। तो जल्दी से फटाफट से आ जाइए। तो आपका क्वेश्चन है, a plant that does not grow through vegetative propagation is. Option number A है आपका गुलाब यानी कि रोज, ऑप्शन नंबर बी है आपका पपीता पपाया, ऑप्शन नंबर सी है आपका केला यानी कि बनाना, ऑप्शन नंबर डी है आपका नारंगी यानी कि ऑरेंज। तो क्या होगा जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट से आंसर दो। वेरी गुड। तो क्या आंसर होगा आपका? क्वेश्चन पूछा गया है एक ऐसा पौधे का नाम बत-, मतलब पौधा बताओ जो कि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से क्या नहीं हो सकता, ग्रो नहीं हो सकता। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होती क्या चीज़ है आपकी भाई? वेजिटेटिव प्रोपेगेशन वो होती है जो आपकी, अ, आपके जो मैच्योर प्लांट होता है, ठीक है, एक पौधे में से हम एक स्टेम काट लेते हैं, उसे अगर हम बो देंगे तो वो आपका पौधा बन जाएगा, ठीक है, आपका, अ, पौधा बन जाएगा। भाई केले वाले सरासर गलत है, तो बनाना वाले यहाँ पर सारे आई एक सेकेंड रॉन्ग हो गए हैं, बनाना वाले सारे रॉन्ग है, सबके आंसर गलत आ रहे हैं, तो यहीं पे आपका आंसर गलत होता है। ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी वाले सही हैं। पपाया, पपाया एक क्या है आपका, यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, ठीक है, यूनिसेक्सुअल प्लांट है, ठीक है। सी वाले गलत है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी जितनी गलती करनी है कर लो, पेपर में मत करके आना भाई। तो ऑप्शन नंबर बी वाले सही है, पपाया पपीता। तो पपीता कैसा फ्लावर है आपका, यूनिसेक्सुअल है। यूनिसेक्सुअल यानी कि आपका जिसके अंदर जो सेक्स होते हैं आपके फ्लावर के अंदर सिंगल सेक्स प्रेजेंट होता है, या तो फीमेल फ्लावर होगा या तो वो मेल फ्लावर होगा, ठीक है, कैसा होगा, या तो वो फीमेल फ्लावर होगा या तो मेल फ्लावर होगा। और आपका जो पपाया है, पपाया के अंदर क्या नहीं हो सकता, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन की प्रक्रिया नहीं हो सकती, क्योंकि ये कैसी होती है आपकी, जो पपाया होता है वो सीड्स के थ्रू बोया जाता है। किसके थ्रू? आपकी जो सीड्स होती है, आपके जो बीजाणु होते हैं, ठीक है, उनके थ्रू इसको उगाया जाता है, इनको ग्रो किया जाता है, ठीक है। इनको, इनकी स्टेम काट के लगाओगे तो कुछ नहीं होने वाला भाई इसका, ये सिर्फ सीड्स से ही बनते हैं, बीज से ही बनते हैं, ठीक है। रोज़, जैसे आपकी रोज़ है, ये कलम होती है, इसकी कलम काट लेते हैं, अगर उगा दोगे, मिट्टी में डाल दोगे तो क्या होगा, उस कलम में से फूल उगने लगेंगे। क्या होगा, कलम के ऊपर से फूल उगने लगेंगे। तो रोज़ क्या है आपका, एक बाइसेक्सुअल फ्लावर भी है, प्लस ये क्या हो सकता है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के थ्रू इसको उगाया जा सकता है। आपका जो बनाना है, बनाना भी आपका वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के थ्रू उगाया जा सकता है बच्चे। जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर होते हैं आपके, जो जैसे कि आपका पपीता हो गया, ठीक है, वाटरमेलन और आपका कुकुम्बर, ये सारे क्या है, यूनिसेक्सुअल वाले होते हैं, ठीक है। बाइसेक्सुअल कौन से होते हैं, जिसमें दोनों ही सेक्सुअल जो सेक्स होते हैं वो आपके फ्लावर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शाकाहारी को डैश को पचाने के लिए छोटी आंत के बड़े होने की आवश्यकता होती है। जो हर्बीवोरस होते हैं, यानी कि जो शाकाहारी होते हैं, जैसे गायें भैंस वगैरह, तो ये क्या खाते हैं भाई, घास फूस खाते हैं, ये हरी सब्जियां खाते हैं। इनको they require longer small intestine, तो इनको भाई लंबी आंत की जरूरत क्यों होती है, छोटी आंत की? तो टू डाइजेस्ट डैश, क्या चीज़ डाइजेस्ट करने के लिए? ऑप्शन नंबर ए है आपका प्रोटीन्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है आपका वसा यानी कि फैट्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका कोशिका रस यानी कि सेल्यूलोज, ऑप्शन नंबर डी है आपका विटामिन्स। तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ, तो जल्दी से बताओ। Very good, option number C वाले एकदम सही हैं, सेल्यूलोज। क्या कहते हैं, सेल्यूलोज कोशिका रस, कोशिका रस जो है आपका, इसको पचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा, ये बहुत ही हार्ड होती है डाइजेस्ट करने के लिए, तो जिसकी वजह से आपकी जो हर्बीवोरस होते हैं उनकी जो छोटी आंत होती है वो बहुत ही लंबी होती है, ताकि वो आपका सेल्यूलोज जो है वो अच्छे से पच सके, आपका जो डाइजेशन है वो अच्छे से हो सके। सेल्यूलोज का जो सेल्यूलोज होता है वो बहुत ही हार्ड टू डाइजेस्ट होता है, बहुत ही मुश्किल होता है, कठिन होता है उसको डाइजेस्ट करना, इसीलिए जो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन है वो बहुत ही लंबी होती है। किसमें? आपके पशुओं में, ठीक है, ह्यूमंस में भी काफ़ी लंबी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीबा कैसे प्रजनन करता है? जल्दी से बताओ, how does amoeba reproduce? Option number A है आपका द्विविभाजन यानी कि binary fission, option number B है आपका लैंगिक जनन sexual reproduction, option number C है आपका खंडन यानी कि फ्रेगमेंटेशन, तोड़ने को कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी है आपका मुकुलन यानी कि बडिंग। तो कौन से प्रोसेस से, जल्दी से बताओ, कौन कौन आपके कौन से प्रोसेस से अमीबा का रिप्रोडक्शन होता है, जल्दी से बताएं। Very good, very good, okay. तो आपका ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल सही है भाई, सरासर सही है। बाइनरी फिजन के थ्रू होता है, द्विविभाजन के थ्रू होता है। जो द्विविभाजन होता है उसमें होता क्या है, आपका एक अमीबा है, अमीबा की शक्ल कैसी होती है, टेढ़ी मेढ़ी होती है आपकी, ठीक है, उसका कोई आकार नहीं होता प्रॉपर, कैसा होता है, इरेगुलर शेप होती है आपके अमीबा की। उसके अंदर क्या होता है, केंद्रक प्रेजेंट होता है, कुछ द्रव होता है, साइटोप्लाज्म सा होता है, ठीक है, केंद्रक होता है, न्यूक्लियस होता है, इसके अंदर न्यूक्लियस होता है आपका, केंद्रक कहते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, केंद्रक बोलते हैं। तो इसमें होता क्या है, बाइनरी फिजन क्या चीज़ होती है, जिसके अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस क्या होता है आपका, न्यूक्लियस डिवाइड होकर दो में बढ़ जाता है और क्या होता है, धीरे धीरे ये दो में तब्दील हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, जो आपका न्यूक्लियस है इसमें एलोंगेशन की प्रोसेस होती है, ठीक है, ये टूट करके क्या बनाएंगे, दो आपकी डॉटर सेल्स बना देती है अलग अलग, एक यहाँ पे बन जाएगी और एक यहाँ पे बन जाएगी। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, बाइनरी फिजन बोलते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो भाई सबको पता है, अलग अलग आपके जनन वाले सेल आते हैं जो मिल करके क्या बनाते हैं, जिनके फ्यूजन से आपका क्या होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जैसे कि आप ह्यूमन, ठीक है। और फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, खंडन किया जाता है, फ्रेगमेंट्स में तोड़ा जाता है उसे, उसके बाद वो क्या होता है, दोबारा से अपने आप क्या हो जाते हैं, आपके बड़े पौधे में ग्रो हो जाते हैं। बडिंग क्या होती है, मुकुलन, मुकुलन क्या होती है आपकी, उसमें क्या होता है आपका, जैसे हाइड्रा है, ठीक है, उसकी शेप ऐसी है कुछ, तो इसके यहाँ पर एक बल्ज सा आने लग जाता है, बड सा ग्रो करने लगता है धीरे धीरे। ये जो बड है ये पूरा का पूरा बड़े एक डॉटर, आपका डॉटर सेल में कन्वर्ट हो जाता है और फिर ये टूट के अलग हो जाता है। इसको हम इस प्रोसेस को कहते हैं बडिंग वाली प्रोसेस, ठीक है, यानी कि मुकुलन वाली प्रोसेस आपकी। जैसे कि ये देख लो, बाइनरी फिजन क्या होता है, इसमें एलोंगेशन होता है न्यूक्लियस का, ठीक है, फिर ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं, पूरा न्यूक्लियस डिवाइड हो जाता है विद साइटोप्लाज्म, अलग अलग होकर के डॉटर सेल्स बनाएंगी, दो डॉटर सेल बनाएंगी, एक से क्या बनते हैं, दो बनते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ये देखो बडिंग वाली प्रोसेस, ये हाइड्रा में होता है, ये हाइड्रा कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पर पहले बल जाने लगता है, ठीक है, एक मुकुलन, मुकुलन का प्रोसेस होता है, फिर ये अलग होकर के दो में डिवाइड हो जाता है। इसी तरीके से आपका जो फ्रेगमेंटेशन वाला प्रोसेस है, जैसे एक हिस्सा काट दिया तो उस छोटे से हिस्से से भी एक बड़ा पौधा आपका बड़ा ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, और जो छोटा सा ये कटा है ये भी पूरा पूरा बन जाएगा। इसी को हम फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं। हाइड्रा मुकुलन द्वारा प्रजनन करते हैं। वेरी गुड, सही कहा राजू कुमार। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या मानव में पुरुष, पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? Which of the following is not a part of male reproductive system in human beings? तो ह्यूमन बीइंग में मेल रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम होता है उसमें से इनमें से कौन सा जो है मेल वाला पार्ट नहीं है, तो जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका ऑप्शन नंबर ए है आपका शुक्रवाहिका vas deferens, option number B है आपका वृषण यानी कि टेस्टिस, ऑप्शन नंबर सी है आपका अंडकोश स्क्रोटम, ऑप्शन नंबर बी है डी है आपका अंडाशय यानी कि ओवरी। तो वेरी गुड, ये तो बहुत ही सिंपल सा आंसर था। ओवरी, ओवरी किसमें होती है आपकी? फीमेल वाला पार्ट होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, अंडाशय कहते हैं जिसे हम, ठीक है। ये किसका पार्ट है? ये फीमेल का पार्ट है भाई, सभी को पता है। तो ये फीमेल वाला पार्ट है, बाकी ये सारे किसके पार्ट हैं आपके? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है। वास डिफरेंस, वास डिफरेंस एक क्या होती है, ट्यूब, ट्यूब जैसी होती है जिसमें से आपके जो शुक्राणु है वो उनका ट्रांसफर होता है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक व्यक्तिगत तंत्रिका कोशिका डैश तक लंबी हो सकती है, जल्दी से बताओ। An individual nerve cell may be up to dash long, तो कितने सेंटीमीटर लंबी हो सकती है, जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका 10 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी है आपका 100 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर सी है आपका 50 सेंटीमीटर या ऑप्शन नंबर डी आपका 80 सेंटीमीटर। तो क्या आंसर हो सकता है, जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट से बताओ। वेरी गुड, तो यहाँ पे बहुत से बच्चों का आंसर आ गया है, बहुत से बच्चों का गलत आ रहा है। ऑप्शन नंबर बी वाले सारे सही हैं। 100 सेंटीमीटर तक लगभग आपका इंडिविजुअल में आपका लगभग कितना होता है, 100 सेंटीमीटर तक लंबा होता है आपका क्या, आपका न, आपका नर्व सेल। जो नर्व सेल की लंबाई होती है वो लगभग आपकी कितनी होती है, 100 सेंटीमीटर होती है एक, एक इंडिविजुअल में, ठीक है। एक इंडिविजुअल नर्व सेल की लंबाई होती है आपकी 100 सेंटीमीटर की, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस ऊतक में बड़े आंतरिक कोश, कोशिकीय स्थान होते हैं, जल्दी से बताओ। Which of the following tissue has large intracellular spaces. तो आपके जो पौधे होते हैं, पौधे के अंदर क्या होता है, तो पौधे के अंदर क्या होता है भाई, पौधे के अंदर कुछ टिश्यूज होते हैं, कुछ सेल्स होते हैं। तो उस, उन सेल्स में, टिश्यूज में से क्वेश्चन पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा मतलब लार्ज इंटरसेल्यूलर स्पेसेस किसमें पाए जाते हैं, तो आंसर बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका कोलेनकाइमा, हिंदी में भी इसमें कोलेनकाइमा लिखा हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है आपका पैरेन्काइमा, दृढ़ोतक बोलते हैं जैसे हम। ऑप्शन नंबर सी है आपका स्क्लेरेनकाइमा, ऑप्शन नंबर डी है आपका जाइलम। तो क्या आंसर होगा? वेरी गुड, बहुत से बच्चों का आंसर गलत आ रहा है। तो क्या आंसर होगा? डी वाले गलत हैं, ए वाले भी गलत हैं, सी वाले भी गलत हैं, तुक्का मार रहे हैं सारे के सारे। तो ऑप्शन नंबर बी वाले एकदम सही है भाई, पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा जो है आपका, ये कैसा सेल है आपका? प्रिमिटिव सेल होता है, ठीक है। कैसा होता है? प्रिमिटिव सेल होता है। और इसके अंदर क्या होती है, जो आपकी सेल्स होती है उसके अंदर काफ़ी स्पेस होता है, मतलब गैप में जो ये आपके जो सेल्स होते हैं ऐसे दूर दूर होते हैं, इसके अंदर इंटरसेल्यूलर स्पेस ज़्यादा होता है। क्या होता है? इसके अंदर इंटरसेल्यूलर स्पेस ज़्यादा होता है, ठीक है। और ये आपके प्रिमिटिव सेल होते हैं। अच्छा, जो कोलन काइमा वाला सेल होता है आपका, को, कोलन काइमा वाला जो टिश्यू होता है, जिसे हम स्थूल, स्थूल कुछ ऐसे करके बोलते हैं, ठीक है, इसको, इसमें क्या होता है, ये क्या करवाता है, ये क्या प्रोवाइड कराता है आपका कोलन काइमा, आपके पेड़ को क्या प्रोवाइड कराता है, जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट से बताओ भाई, जल्दी से। तो आपका जो कोलन काइमा है वो क्या करवाता है, आपका जो कोलन काइमा है उसका फंक्शन क्या है, ये क्या करवाएगा, तो ये क्या करता है, फ्लेक्सिबिलिटी देता है आपके पौधे को, आपकी जो स्टेम होती है उसको फ्लेक्सिबिलिटी देता है, ठीक है। और क्या करवाता है ये आपको स्ट्रेंथ, सपोर्ट देता है, ठीक है, ये सपोर्ट देता है आपके पौधे को। और क्या करता है, और आपको फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन लाता है, इसका फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, इसका लचीलापन बढ़ाता है और इसको कठोर बनाता है, स्ट्रोंग बढ़ा बनाता है। और जो स्क्लेरनकाइमा होता है, स्क्लेरनकाइमा का क्या काम है, जो स्क्लेरनकाइमा है आपका, इसका क्या काम है, तो ये आपका कठोर बनाता है और रिजिड बनाता है, मतलब रिजिड और स्टिफ बनाता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा कठोर कौन बनाता है, ये स्ट्रोंग बनाता है। और जो स्क्लेरनकाइमा होता है ये बच्चे डेड, आपका डेड टिश्यू होता है, डेड सेल होता है एक तरीके से। जो स्क्लेरनकाइमा होता है वो डेड सेल होता है। बाकी ये दो पैलन, पैरेन्काइमा और कोलेनकाइमा कैसे होते हैं, ये लिविंग होते हैं, ठीक है, ये कैसे होते हैं, लिविंग होते हैं। इसके अंदर स्क्लेरनकाइमा के अंदर कौन सा आपका प्रोटीन होता है, आपका लिग्निन होता है। क्या होता है, लिग्निन। क्या होता है बच्चे, लिग्निन होता है इसके अंदर। स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत बनाता है या कठोर बनाता है, क्या बनाता है भाई, कठोर करता है और बहुत ज़्यादा कठोर बनाता है। और उसके अंदर मृत वाले, मृत सेल्स होते हैं, डेड सेल्स होते हैं, मृत वाले कोशिका होती है, मृत कोशिका होती है इसके अंदर, ठीक है, कठोर होता है, मृत कोशिका पाई जाती है। और इसके अंदर सजीव कोशिकाएं होती हैं, कोलनकाइमा और पैरेन्काइमा के अंदर आपकी सजीव होती है, ठीक है। और अच्छा मेरे को ये बताओ कोलेनकाइमा के अंदर कौन सा आपका वो होता है, इसके अंदर होता है पैक्टिन होता है, पैक्टिन प्रेजेंट होता है इसके अंदर, कोलेनकाइमा के अंदर पैक्टिन होता है, ठीक है। नेक्स्ट ये देख लो, आ, ये है आपका पैरेन्काइमा। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये थोड़े दूर दूर होते हैं, इसमें इंटरसेल्यूलर स्पेस ज़्यादा होता है। और सबसे कम इंटरसेल्यूलर स्पेस किसमें होता है, जिसके में ना के बराबर होता है आपका ये वाला स्क्लेरनकाइमा वाला, ये एक पतला सा, ये हार्ड स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही रिजिड कठोर भाग होता है ये, ठीक है, डेड सेल्स का बना होता है, या हम इसको स्टोन सेल भी बोल देते हैं। इसके अंदर लिग्निन पाया जाता है और आपका वो है कोलनकाइमा। ये फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि लचीलापन प्रोवाइड करता है आपके पौधे को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अधिकांश सरीसृपों में डैश है, जल्दी से बताओ। मोस्ट रेप्टाइल्स हैव डैश, चार कक्षीय हृदय होते हैं यानी कि फोर चैम्बर्ड हार्ट, या दो कक्षीय हृदय होते हैं टू चैम्बर्ड हार्ट, या तीन कक्षीय हृदय होता है थ्री चैम्बर्ड हार्ट, या अपूर्ण तीन कक्षीय हृदय इनकम्प्लीटली थ्री चैम्बर्ड हार्ट। तो जल्दी से फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ। तो वेरी गुड, क्या हो सकता है आंसर, जल्दी से बताएं। आपके रेप्टाइल्स क्या होते हैं, जो सरीसृप होते हैं यानी कि आपके सांप वगैरह, ठीक है, ऐसे जैसे टॉर्टॉइज हो गया आपका, कछुआ हो गया, तो इनमें कितने चैम्बर होते हैं भाई, तीन चैम्बर होते हैं। Option number C is right answer, three chambered heart होते हैं मेनली इनमें, ठीक है। एक आधा आपका एक्सेप्शन होता है जिसमें चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपका क्रोकोडाइल हो गया, ठीक है। Option number C is right, three chambered होते हैं बच्चे, ठीक है। ए वाले गलत है, ए वाले गलत है, फोर चैम्बर नहीं होते इसमें, थ्री चैम्बर होते हैं, ठीक है। फोर चैम्बर किस किस में होते हैं आपके, ह्यूमन में होते हैं, मैमल्स में होते हैं, बर्ड्स में होते हैं। फोर चैम्बर किस किस में होते हैं, मैमल्स में होते हैं, ठीक है, आपके स्तनपाइयों में होते हैं, और आपके बर्ड्स में होते हैं, पक्षियों में होते हैं, ठीक है। टू चैम्बर किस में होते हैं, फिश में होते हैं, मछली में, मछली में, मछली के अंदर दो चैम्बर होते हैं, दो, दो कक्षीय हृदय होता है मछलियों का, हाँ ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा ये देख लो, फिश में दो होते हैं, एम्फीबियन में भी तीन होते हैं, और आपका रेप्टाइल्स में भी तीन होते हैं, और बर्ड्स और मैमल्स में चार होते हैं, ठीक है। अब ये देखो अग्नाशय, क्वेश्चन नंबर एट है आपका, अग्नाशय रस में उपस्थित एंजाइम डैश प्रोटीन को अमीन अम्ल में परिवर्तित करता है। इसके आंसर गलत आने वाले हैं, मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है। तो जल्दी से बताओ, the enzyme dash present in the pancreatic juice converts proteins to amino acid. तो जल्दी से बताओ। वेरी गुड, हाँ भाई पिग में भी चार ही होते हैं, पिग भी मैमल ही है। तो जल्दी से बताओ, ऑप्शन नंबर ए है आपका पेप्सिन, ऑप्शन नंबर बी है आपका लाइपेस, ऑप्शन नंबर सी है आपका ट्रिप्सिन, और ऑप्शन नंबर डी है आपका अमाइलेज। तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों के आंसर गलत आ रहे हैं, मैंने बताया था। तो very good, option number C वाले सही हैं यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी वाले सही हैं। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन एक आपका पैनक्रियाटिक एंजाइम है, यानी कि जो अग्नाशय से आपके निकलता है एंजाइम, स्रावित होता है। इस एंजाइम का काम क्या है, तो ये जो एंजाइम है ये पेप्सिन को कन्वर्ट करता है किसमें, सॉरी प्रोटीन को कन्वर्ट करता है किसमें, तो ये प्रोटीन को कन्वर्ट करता है अमीनो अम्ल में, प्रोटीन को अमीनो अम्ल में यानी कि अमीनो एसिड में कन्वर्ट करता है। कौन सा वाला आपका? आपका ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन जो है आपका क्या करता है? प्रोटीन को कन्वर्ट करता है अमीनो अम्ल में, ठीक है। बाकी आपका अमाइलेज वाला क्या करता है, जल्दी से बताओ। अमाइलेज वाला जो होता है वो क्या करवाता है, जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट से। तो आपका जो अमाइलेज होता है उसका कार्य क्या है? ये आपका, आपका कार्बोहाइड्रेट जो होती है, कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट कराता है ग्लूकोज में, ठीक है। किसको करवाता है? कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में करवाता है। पेप्सिन और लाइपेस वाले जो हैं ये क्या करवाते हैं? ये प्रोटीन को, या हम बोल सकते हैं प्रोटीन को पेप्सिन पेप्टाइड में बदलते हैं। किसमें बदलते हैं? प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करते हैं, पॉलीपेप्टाइड में, पॉलीपेप्टाइड में, ठीक है। किसमें कन्वर्ट करते हैं? पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। ध्यान रखना, जो आपका लाइपेज और प्रोटीन है ये किसमें कन्वर्ट करते हैं? पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करते हैं। और जो आपका ट्रिप्सिन वाला है सिर्फ वही आपका प्रोटीन को अमीनो अम्ल में बदलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। डैश में पतली कोशिका भित्ति के साथ उपेक्षाकृति, अपेक्षाकृत अनिदृष्टि दृष्ट कोशिका होती है, जल्दी से बताओ। The dash consist of relatively unspecialised cell with thin cell wall. तो अभी आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने पहले भी बताया था, तो किसके अंदर अनस्पेशलाइज्ड यानी कि सेल होते हैं? The dash consist of relatively unspecialised cell with thin cell wall, जिसकी पतली सेल वॉल होती है। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका फ्लोएम, ऑप्शन नंबर बी है आपका स्क्लेरेनकाइमा, ऑप्शन नंबर सी है आपका पैरेन्काइमा, या ऑप्शन नंबर डी है आपका कोलेनकाइमा। तो क्या आंसर होगा भाई? स्क्लेरेनकाइमा में तो क्या होता है? लिग्निन होता है, स्पेशलाइज्ड सेल। कोलेनकाइमा में क्या स्पेशलाइज्ड सेल होता है? इसके अंदर पैक्टिन होता है। क्या होता है? पैक्टिन होता है। तो ये दो तो आपके आंसर वैसे ही उड़ गए हैं। फ्लोएम क्या है? फ्लोएम तो अपने आप में ही क्या है आपका कॉम्प्लेक्स टिश्यू है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है आपका, पैरेन्काइमा जो है आपका, पैरेन्काइमा टिश्यू जो है इसके अंदर अनस्पेशलाइज्ड सेल होते हैं विद थिन सेल वॉल, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल सही है। और, अ, फिलोएम क्या है? एक वस्कुलर टिश्यू है। ये कैसा टिश्यू है भाई? ये भी एक वस्कुलर टिश्यू है। वस्कुलर टिश्यू हमने क्यों बोला? फिलोएम क्या करता है आपका, क्या करता है फिलोएम का काम क्या है? ये फूड को सप्लाई करता है, भोजन को, भोजन को, भोजन को पहुंचाता है आपके पौधे में, ठीक है, पौधे में भोजन को सप्लाई करता है।
ठीक है। स्क्लेरेनकाइमा का अभी मैंने आपको बताया था काम क्या है, ये स्ट्रॉन्ग बनाता है। क्या करता है? स्ट्रॉन्ग बनाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए। क्वेश्चन नंबर टेन है, डैश यौन संचारित रोग नहीं है। जल्दी से बताओ, dash is not a sexually transmitted disease. इनमें से कौन सी ऐसी डिजीज है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है आपका कैंडिडियासिस, ऑप्शन नंबर बी है आपका सिफिलिस, ऑप्शन नंबर सी है आपका गोनोरिया, या ऑप्शन नंबर डी है आपका मस्सा यानी कि वॉट्स। तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट से आंसर दो भाई। तो क्या आंसर होगा? वेरी गुड, तो कैंडिडियासिस वाले सही है, option number A is right. Candidiasis क्या है? एक, ये एक फंगल इन्फेक्शन है भाई। किस टाइप का इन्फेक्शन है? डी वाले गलत है यहाँ पे, ए वाले सही है भाई, डोले शोले दिखा रहे हैं ए वाले। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, कैंडिडियासिस। कैंडिडियासिस क्या है? ये एक फंगल इन्फेक्शन है बच्चे। कैसा इन्फेक्शन है? फंगल इन्फेक्शन है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो फंगल यानी कि कवक वाला, कवक वाली बीमारी है ये। कैसी बीमारी है ये? एक कवक की बीमारी है, कवक की, कवक से होने वाली बीमारी है कैंडिडियासिस। इसमें क्या हो जाता है, ये आपका टंग और थ्रोट को इफेक्ट करता है। आपकी जीभ में वाइट वाइट सा एक परत जम जाती है फंगस जैसी, ठीक है। इसमें क्या हो जाती है, जो जीभ है सफ़ेद हो जाती है पूरी और आपके थ्रोट में इन्फेक्शन हो जाता है। ये किस वजह से हो जाता है? आप जो यीस्ट होता है, जो खमीर होता है, उससे क्या हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। बहुत ही सेंसिटिव जो लोग होते हैं उनको काफ़ी यीस्ट से भी इन्फेक्शन हो जाता है। उसमें काफ़ी हार्मफुल आपका आ, आपका कैंडाइडा एल्बाइकन नाम का क्या आता है, आपका फंगस होता है। कौन सा होता है? कैंडाइडा एल्बाइकन नाम का, कैंडाइडा एल्बाइकन नाम का एक कवक है जिसकी वजह से ये बीमारी होती है, ठीक है। जैसे कि ये देख लो, जीभ में कैसा हो गया, ये सफ़ेद सफ़ेद सा हो गया, ऐसा हो जाता है। इसको क्या बोलते हैं, ये आपकी एक फंगल डिजीज है, यानी कि आपकी कवक से होने वाली इन्फेक्शन है, ठीक है, संक्रमण है। ऑप्शन नंबर जो बी, सी और डी है, ये सारे के सारे क्या हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हैं। सिफिलिस जो है और गोनोरिया और ये जो वॉट है, ये क्या है, आपकी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। इसमें क्या हो जाता है, आपकी स्किन में पेनलेस यानी कि बिना पेन वाला पहले क्या होता है, मस्सा सा होने लगता है, जिस जो बाद में फैलता जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्शन क्वेश्चन है आपका, डैश एक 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 लिंगी फूल है। तो जल्दी से बताओ, ये तो सबको आना चाहिए, अभी तक हो चुका है ये। तो ऑप्शन है आपका a dash is a unisexual flower, option number A is gulmohar, option number B is hibiscus यानी कि गुड़हल, ऑप्शन नंबर सी is सरसों, या ऑप्शन नंबर डी पपीता। तो ये पपाया सबको पता है इसका आंसर।
पायरिया बीमारी में तो भाई दांतों में दांत हिलने लग जाते हैं, आपके मसूड़े सूज जाते हैं, उसमें से खून आता है। पायरिया जो है वो बीमारी इससे कंपेयर मत करो भाई, वो स्कर्वी की बीमारी है, उसमें आपके विटामिन सी की डेफिशिएंसी से हो जाती है, ठीक है। तो जो गुलमोहर है वो कौन सा फूल होता है आपका? और हिबिस्कस तो आपने देखे होंगे सड़क पे बड़े सारे, मतलब जिसमें फूल ही फूल होते हैं रेड कलर के। तो ऑप्शन नंबर डी वाले सही है भाई, ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं। पपाया इसका आंसर है। पपाया कैसा है आपका? यूनिसेक्सुअल है, जिसके अंदर क्या होता है, यूनिसेक्सुअल कौन से होते हैं? जो आपके कैसे फ्लावर होते हैं, जिसके अंदर मेल फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर अलग होता है। और बाइसेक्सुअल कौन से होते हैं? एक ही फ्लावर में दोनों मेल और फीमेल वाले गैमेट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Very good, option number A D is right answer, papaya. ये आ, अच्छा मैंने दिखाया नहीं, हाँ ये देखो, ये है आपका पपाया का आ, फल, आपका आ, फ्लावर, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये आपका मेल वाला है, ठीक है। ये वाला जो फूल है ना, इसके अंदर सिर्फ मेल वाला पार्ट है, और ये वाला जो फूल है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ फीमेल वाला पार्ट है, ठीक है। ये आपका ओवरी है और ये पिस्टिल है, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये फीमेल वाला फ्लावर है और ये वाला आपका मेल वाला फ्लावर है। और वो जैसे धतूरा है, धतूरा क्या है आपका, इसमें मेल और फीमेल दोनों होते हैं, ठीक है, मेल और फीमेल, ये बाइसेक्सुअल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणी कोशिकाओं में डैश उपकला यांत्रिक सहायता प्रदान करने के लिए गुर्दे की आंतरिक परत बनाता है। The in animal, in animal cells dash epithelium forms the inner lining of the kidney to provide mechanical support. Option number A है आपका ग्रंथिक यानी कि आपका ग्लैंडुलर, ऑप्शन नंबर बी है आपका घनाभ यानी कि क्यूबॉइडल, ऑप्शन नंबर सी है आपका स्तंभाकार यानी कि कोल्यूमिनार, ऑप्शन नंबर डी है आपका शल्की यानी कि स्क्वैमस। तो कौन सा होगा जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो कौन सा होगा, क्या होगा आंसर? वेरी गुड, तो ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है भाई, सरासर सही है ये। क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल यानी कि घनाभ। घनाभ कैसे होते हैं? जो आपके क्यूब जैसी शक्ल के आपके सेल होते हैं। कैसे होते हैं? क्यूब जैसी शक्ल के जो आपके सेल होते हैं। ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? आपकी जो किडनी होती है, किडनी, किडनी यानी कि आपकी वृक्क जो होती है, जिसे हम वृक्क भी बोलते हैं, तो वृक्क की जो अंदर वाली लाइनिंग होती है, ठीक है, जो आंतरिक वाली जो लेयर होती है वो किसकी बनी होती है? आपकी क्यूबॉइडल सेल की बनी होती है। किसकी बनी होती है? क्यूबॉइडल सेल की। अच्छा, ये जो ग्लैंडुलर वाले होते हैं ये कहाँ, ये कहाँ पे पाए जाते हैं आपके ग्लैंडुलर जो सेल्स होते हैं ये कौन से उसमें पाए जाते हैं? आपके जो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं या आपके जो ग्लैंड्स होते हैं जैसे कि एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन जो ग्रंथि होती है वो उसके अंदर ये वाले होते हैं। ग्लैंडुलर वाले किस में होते हैं? आपके एक्सोक्राइन में होते हैं, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स में होते हैं। और आपके एंडोक्राइन में होते हैं। एंडोक्राइन यानी कि एक्सोक्राइन बहिस्रावी ग्रंथियों में होते हैं और आपका एंडोक्राइन आपकी अंतःस्रावी ग्रंथियों में भी पाए जाते हैं। कौन से वाले? ग्लैंडुलर यानी कि ग्रंथिक वाले, ठीक है। कोल्यूमनार वाले कहाँ होते हैं आपके और स्क्वैमस वाले कहाँ होते हैं? कोई बात नहीं, गलत हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, ठीक है। क्यूबाइडल वाले सही है। ये इस टाइप के सेल होते हैं। ये होता है आपका स्क्वैमस सेल। स्क्वैमस सेल जो होते हैं पतले पतले फ्लैट सेल्स होते हैं, ठीक है। ये जो सेल्स होते हैं इसमें क्या होती है, मेम्ब्रेन में इसमें आ, मतलब आपका जो सामान है वो आपका ट्रांसफर हो जाता है इसमें। ये परमिएबल मेम्ब्रेन होती है। किस टाइप की मेम्ब्रेन होती है आपकी? परमिएबल मेम्ब्रेन होती है। ये होते हैं आपके क्यूबॉइडल वाले, ठीक है, क्यूब की शेप वाले क्यूबॉइडल वाले सेल होते हैं। ये किस में होते हैं? आपकी किडनी में प्रेजेंट होते हैं, किडनी में हो गए, ठीक है। ये हैं आपके ग्लैंडुलर वाले, ये होते हैं आपके सलाइवरी ग्लैंड्स, ग्लैंड्स में होते हैं, जैसे सलाइवरी में ग्लैंड में होते हैं। ये होते हैं ग्लैंडुलर एपिथेलियम। ये होते हैं आपके सिलिएटेड को ही हम कोल्यूमनार भी बोलते हैं, कोल्यूमनार, कोल्यूमनार सेल्स भी बोलते हैं इसे हम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन एक प्रकंड का उदाहरण है? जल्दी से बताओ। Which of the following is an example of rhizome? Rhizome क्या होते हैं पता ही होगा आपको, राइजोम क्या होते हैं, तो क्या आंसर होगा इसका जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका अदरक यानी कि जिंजर, ऑप्शन नंबर बी है आपका गन्ना यानी कि sugar cane, option number C है आपका प्याज अनियन, ऑप्शन नंबर डी है आपका आलू यानी कि पोटैटो। तो क्या आंसर होगा भाई? क्लास का टाइम है नौ आपका दस से ग्यारह, तो जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका अदरक, ऑप्शन नंबर बी है आपका sugar cane, option number C है अनियन और ऑप्शन नंबर डी है पोटैटो। तो क्या आंसर होगा भाई? पोटैटो वाले तो सरासर गलत है यहाँ पे। ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल सही है भाई। अदरक किससे? अदरक क्या है आपका? राइजोजोम है। राइजोम क्या होता है? जो आपकी रूट्स जैसा ही होता है, जड़ जैसा ही होता है, ठीक है, जो आपका जड़ जैसा होता है। आपको मैं अभी आगे दिखाती हूँ, ये देखो डायग्राम, ये है आपका राइजोम। ये क्या है आपका? अदरक है, जड़ जैसा ही होता है, उसके नीचे छोटी छोटी पतली पतली रूट्स होती हैं जिनको हम क्या बोलते हैं? राइजोम्स बोलते हैं। तो ये क्या है आपका? राइजोम है। क्या है? राइजोम है। और जो आपका प्याज होता है, अनियन होता है, वो कैसा होता है? उसके अंदर एडवेंटिशियस रूट होती है, ये बल्ब की शेप का होता है। किसकी शेप का होता है? बल्ब की शेप का होता है आपका प्याज, इसमें एडवेंटिशियस रूट होती है, ठीक है। आपका जो आलू होता है वो क्या होता है, कैसा होता है? ट्यूबर होता है, ट्यूबर। आलू कैसा है? उसके अंदर शूट होती है, स्टेम होती है, रूट होती है। ये कैसा होता है आपका? ट्यूबर होता है, ठीक है। राइजोम, राइजोम कौन सा होता है आपका? जिंजर। ये आपका अदरक है, जिंजर है, ठीक है। और एक होता है आपका ये कोर्म, ठीक है, इसमें नोड्स होते हैं, कोर्म होता है ऐसे गोल गोल से डंठल जैसे। तो वेरी गुड, हाँ हल्दी भी इसका ही एग्जाम्पल है, राइजोम का ही। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डैश समूह में पौधों को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है। भाई मैं डायग्राम इसलिए दिखा रही हूँ आपको ताकि आपको याद रहे कि मैंने ये चीज़ पढ़ी है, तो मेरे को आपके दिमाग में याद रह जाए, इसीलिए मैं आपको डायग्राम के साथ दिखा रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डैश समूह में पौधों को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है। Plants in the dash group are commonly called algae. Algae यानी कि शैवाल। तो कौन से ग्रुप के जो प्लांट है उन्हें वो शैवालों में आ जाते हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। वेरी गुड। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका ब्रायोफाइटा, ऑप्शन नंबर बी है आपका थैलोफाइटा, ऑप्शन नंबर सी है आपका जिम्नोस्पर्म, ऑप्शन नंबर डी है आपका टेरिडोफाइटा। तो क्या आंसर होगा सभी को पता होगा, अभी तक कितने बार क्वेश्चन आ चुका है ये वाला। तो option number B is right भाई, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा जो ग्रुप है बच्चे वो कहाँ किसका है, जिसके अंदर शैवाल होते हैं, शैवाल होते हैं आपके, और क्या होते हैं आपके, आपके लाइकन होते हैं, ठीक है, एल्गी होते हैं, फंगाई आ जाती है इसमें, लाइकन आ जाती है, लाइकन, ठीक है। लाइकन क्या होती है, फंगाई और एल्गी का मिश्रण होता है जिसे हम लाइकन कहते हैं। तो ये सारे किसमें आ जाते हैं आपके, एल्गी, फंगाई और लाइकन किसकी है आपकी, थैलोफाइटा की है। ब्रायोफाइटा में क्या आ जाती है, मोस आ जाती है, मोस काई आ जाती है, ठीक है, मोस आ जाता है इसमें, मोस, मोसिस आ जाती है ब्रायोफाइटा में। और एक होते हैं आपके जिम्नोस्पर्म, जिसमें आपके क्या होते हैं, बीज वाले होते हैं, जिसके अंदर जो बीज होते हैं नेकेड सीड्स दिखती हैं जिसमें, ठीक है, जैसे कि आपका पाइनस कैकियस। और एक होते हैं आपके टेरिडोफाइटा, जिसमें क्या होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, जैसे फर्न्स हो गए, फर्न्स इसका एग्जाम्पल है। आप ये देख लो, ये देखो थैलोफाइटा के एग्जाम्पल ये रहे, ये है आपकी एल्गी, ठीक है, क्या है, एल्गी है, इसमें लाइकन है। और ये है आपके ब्रायोफाइटा वाले, ब्रायोफाइटा में क्या होती है, मोसिस होती है, इसके अंदर जो होती है प्लांट बॉडी जो होती है डिफ्रेंशिएटेड होती है स्टेम में और लीफ में, ठीक है। और ये है आपका टेरिडोफाइटा, इसमें क्या आती है, फर्न्स आती हैं, जैसे छोटे छोटे से आपके इतने छोटे छोटे फ्लावर होते हैं, उसमें पत्तियां पत्तियां स्टेम जो होती है ये सब होती है, मारीसेला। और ये है आपके जिम्नोस्पर्म, ठीक है। आपने हिमालयज में भी देखे होंगे ऐसे पाइन्स लटक रहे होते हैं उसमें से, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक अन, एक अन्य तंत्रिका कोशिका एक के डेंड्राइट के साथ समाप्त होने वाले एक अक्ष अक्ष तंतु के बीच का जंक्शन क्या कहलाता है? What is the junction between an axon ending with dendrite of another nerve cell is called? यानी कि हम ये बोल सकते हैं दो दो नर्व सेल्स के बीच में, ठीक है, जो आपकी जो नर्व एंडिंग होती है उसके और जो स्टार्टिंग वाला जो नर्व सेल होता है उसके बीच के जो जंक्शन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर ए है आपका साइनेप्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका न्यूरॉन, ऑप्शन नंबर सी है आपका साइनेप्टिक क्लेफ्ट, या ऑप्शन नंबर डी है आपका रेनवियर की असंधि यानी कि नोड ऑफ रेनवियर्स। तो क्या आंसर होगा? वेरी गुड, जल्दी से बताओ। तो क्वेश्चन पूछा गया है, ये है आपका एक्सोन, ठीक है, और यहाँ पे ये इसकी नर्व एंडिंग है, यहाँ पे इधर दूसरा आपका क्या है, न्यूरॉन है। तो इसकी जो नर्व एंडिंग है, नर्व एंडिंग और एक्सोन की जो डेंड्राइट है, इसके बीच का जो जंक्शन होता है इसे हम क्या बोलते हैं? वेरी गुड, साइनेप्स बोलते हैं इसे हम। Option number A is right answer, synapse बोलते हैं। स्पेस को हम क्या बोलते हैं? साइनेप्स बोलते हैं। ये देख लो इसका, हाँ ये देखो, ये है आपका डेंड्राइट, ये है आपका डेंड्राइट, ये है आपकी सेल बॉडी, इसको हम क्या बोलते हैं? एक्सोन बोलते हैं। और ये आपकी माइलिन शीथ होती है, और लास्ट में क्या होती है आपकी, ये नर्व एंडिंग है। क्या है आपकी? नर्व की एंडिंग है। तो इन दोनों के बीच का जो स्पेस होता है इसे क्या बोलते हैं? साइनेप्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साइनेप्स कहते हैं। तो ये काम क्या होता है इसका? इंफॉर्मेशन को एक से दूसरे में क्या करना, सेंड करना। क्या करना? सेंड करना। न्यूरॉन क्या करता है? सबसे जल्दी इंफॉर्मेशन लेकर के जाता है आपकी बॉडी में। जैसे ही आपको कोई ठंडा गर्म लगता है तो एकदम से आप हटा लेते हो ना हाथ, तो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चार रक्त समूह है ए बी, ए बी और ओ, ठीक है। इन रक्त समूह के वंशानुक्रम को नियंत्रित करने वाले जीन को या आई ए बोला गया, आई बी और छोटा वाला आई के रूप में नामित किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा जीन संयोजन परिणामी रक्त समूह ए होगा? जल्दी से बताओ।
ओके, तो जल्दी से बताओ, there are four blood groups A, B, A B and O. The genes which control the inheritance of these blood groups are designated as I A, I B and I. ठीक है, which of the following gene combination will resultant blood group B A. तो इनमें से कौन सा जो होगा ए का ब्लड ग्रुप होगा, जल्दी से बताओ। मतलब ब्लड ग्रुप ए का पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन होगा, रिजल्टेंट होगा। ऑप्शन नंबर ए है आपका आई ए आई ए या आई आई। ऑप्शन नंबर बी है आपका आई ए आई ए या I A I. Option number C है आपका I A I B. Option number D है आपका आई ए आई बी या आई ए आई। तो क्या होगा जल्दी से बताओ। वेरी गुड, बहुत से बच्चों के आंसर आ गए यहाँ पे। तो ऑप्शन नंबर सी वाले गलत है भाई, option number B is right answer. तो आई ए ये पूर्ण तरीके से यानी कि डोमिनेंट क्या है इसके अंदर, इसके अंदर डोमिनेंट क्या है, ए है और आई है, ठीक है। आई ए आई ए या आई ए आई, तो ये क्या है आपके डोमिनेंट क्या है इसके अंदर, ए है, ठीक है। इसमें सब में ए आ रहा है, तो ये क्या होगा, ब्लड ग्रुप ए की पहचान होगी, ठीक है। इसमें डोमिनेंट क्या है आपका, ए है। अगर यहीं पर आपका, अ, क्वेश्चन में बी लिखा होता तो क्या आंसर होता, यहाँ पे इसका आंसर होता आई बी आई बी या आई बी आई होता, ठीक है। और अगर क्वेश्चन में पूछा गया होता ए बी तो क्या आंसर आना था, तो आंसर आपका आना था सी वाला, ठीक है, आई ए और आई बी। तो ये किस में आना था आपका, ये होता आपका आंसर, ये ए बी ब्लड ग्रुप के लिए है, ठीक है, ये answer A B blood group के लिए है। और क्वेश्चन पूछा गया है कि ए ब्लड ग्रुप वाला कौन सा है इसमें से, तो आपका आई ए आई ए या आई ए आई, ठीक है, वेरी गुड। तो option number B is right answer. Next question करते हैं हम। मेंडल ने डैश की विधि से एफ वन पीढ़ी के पौधों से एफ टू वंशज प्राप्त किए, जल्दी से बताओ कैसे। Mendel obtain F two progeny from F one generation plants of, uh, by the method of, उसने कैसा मेथड यूज किया था जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका पार परागण यानी कि क्रॉस पॉलिनेशन के मेथड से। ऑप्शन नंबर बी है आपका वनस्पति प्रचार यानी कि वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से। ऑप्शन नंबर सी है आपका अलैंगिक प्रजनन यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से। या ऑप्शन नंबर डी है आपका स्वपरागण यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन से। तो क्या आंसर होगा भाई, यहाँ पे सबके आंसर गलत आ रहे हैं, तो जल्दी से बताओ। वेरी गुड, एक जो शक्तिमान की तरह अपने डोले शोले दिखा रहा है उसका सही आंसर है। तो ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं भाई, सेल्फ पॉलिनेशन।
सेल्फ पॉलिनेशन जो है आपका राइट आंसर है, आपका स्वपरागण, स्वपरागण जो है आपका राइट आंसर है। तो सेल्फ पॉलिनेशन के थ्रू मेंडल ने क्या किया था, इन्होंने मेंडल सर ने आपका मेथड, कौन सा मेथड यूज़ किया था आज के एवोल्यूशन के लिए आपके सेल्फ पॉलिनेशन के, किसके सेल्फ पॉलिनेशन मेथड यूज़ किया था कि आपके सेम पौधे में, सेम ही पौधे में क्या, यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन हुआ था, एक ही पौधे में जो फ्लावर है उसी से ही क्या कराया था, सेल्फ पॉलिनेशन की प्रक्रिया कराई थी, क्रॉस पॉलिनेशन नहीं किया था भाई इन्होंने, सेल्फ पॉलिनेशन की टेक्निक से ही एफ टू प्रोजेनी निकाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थि कोशिकाएं एक कठोर अवयुह संरचना के घिरे घिरे होते हैं जो डैश से बना होता है। जल्दी से बताओ। Bone cells are embedded in a hard matrix that is composed of, जो हार्ड मैट्रिक्स होती है वो किससे बनी होती है, जल्दी से बनाओ बताओ। ऑप्शन नंबर ए है calcium and sodium, option number B है फॉस्फर और आपका सोडियम, ऑप्शन नंबर सी है आपका कैल्शियम और आपका फ्लोराइ फ्लोरीन, और ऑप्शन नंबर डी है कैल्शियम और फॉस्फोरस। जल्दी से बताओ तो क्या होगा, जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो कैल्शियम और phosphorus, very good, option number D is right भाई। कैल्शियम एंड फॉस्फोरस की मैट्रिक्स होती है। जो आपका बोन होता है किससे बना होता है, कैल्शियम और फॉस्फोरस से बना होता है। किससे, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस की बनी हुई मैट्रिक्स होती है, वो फॉस्फोरस की बनी हुई मैट्रिक्स होती है, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस का बना हुआ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश नाम के एक चपटे कृमि में बहुत ही सरल आंखें होती हैं जो वास्तव में केवल आंख के डब्बे धब्बे होते होती है जो प्रकाश को पता लगाती है। जल्दी से बताओ। A flat worm named dash has a very simple eyes that are really just eye spots which detect light. तो ऑप्शन नंबर ए है आपका एस्केरिस, ऑप्शन नंबर बी है आपका tape worm, option number C है आपका liver fluke, option number D है आपका प्लेनेरिया। तो कौन सा आंसर होगा भाई? Very good, very good, fight to win. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी वाले सही है बिल्कुल, बाकी बी और ए वाले गलत है भाई, बी और ए वाले गलत है। प्लेनेरिया मैंने आपको बताया था, एक प्लेनेरिया नाम का ऑर्गेनिज्म जो कि क्या होता है, ये पतला सा होता है, चपटा सा, ठीक है, चपटा सा होता है, और इसकी क्या होती हैं आगे दो आंखें होती हैं ऐसी, ठीक है, जैसे कार्टून नहीं बनता ऐसे ही इसकी भूत की तरह दो आंखें होती है आगे। तो ये क्या है आपका प्लेनेरिया है।
प्लेनेरिया है। अगर हम इसको ऐसे बीच में से काट भी देंगे तो ये दो में डिवाइड होके दो अलग अलग बना लेगा, ठीक है, याद हो तो। इसमें किस टाइप की रिप्रोडक्शन होती है आपकी? वेरी गुड, इसमें रीजनरेशन की प्रोसेस होती है। प्लेनेरिया है इसका आंसर, ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं, ए वाले गलत हैं। प्लेनेरिया होती है, इसके अंदर क्या होती है, दो आंखें होती हैं, आंखों जैसे स्पॉट होते हैं जो कि लाइट को डिटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेरिबेलम का संबंध है डैश से, जल्दी से बताओ। The cerebellum is concerned with, option number A है आपका remembering and hunger, option number B है आपका, अच्छा सोच और भूख से, ऑप्शन नंबर बी है आपका मांसपेशियों के संचालन के समन, समन्वय से, coordination of muscular movement, option number C है आपका सभी अनैच्छिक क्रियाओं से, all involuntary, all involuntary action, या ऑप्शन नंबर डी है आपका स्मरण यानी कि थिंकिंग से। तो क्या करता है आपका सेरिबेलम? सेरिबेलम का काम क्या है जल्दी से बताओ। तो क्या काम है सेरिबेलम का? सी वाले गलत है, तो इनवॉलंटरी मूवमेंट तो नहीं करता भाई ये, तो ये कौन सी करता है आपकी? ऑप्शन नंबर बी वाले यहाँ पे सही हैं भाई, ऑप्शन नंबर बी किसी का आंसर आया नहीं है हालांकि जहाँ तक मुझे लग रहा है, तो very good, option number B वाले सही हैं। कोऑर्डिनेशन ऑफ मस्कुलर मूवमेंट यानी कि एक तरह से कौन सी वॉलंटरी वाली काम कर रहा है, ठीक है, वॉलंटरी जो मसल्स होती हैं आपकी कौन सी होती है, हाथों पैरों की, तो कोऑर्डिनेशन ऑफ मस्कुलर मूवमेंट में काम आता है। या अगर इनवॉलंटरी की जगह वॉलंटरी लिखा होता तो वो आंसर सही था आपका। तो ये इन दी एंड आपका वॉलंटरी ही है, वॉलंटरी मूवमेंट या वॉलंटरी एक्शन करवाता है। वॉलंटरी यानी कि आपके ऐच्छिक वाले, ऐच्छिक क्रियाएं करवाता है आपका कौन सा, सेरिबेलम वाला पार्ट आपका, हाँ बैलेंस एंड कोऑर्डिनेटिंग करवाता है आपका, कोऑर्डिनेशन करवाता है सेरिबेलम वाला पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आखिरी सवाल, जल्दी से बताओ, ये आखिरी सवाल है। क्वेश्चन है आपका, पादप कोशिका भित्ति डैश से बनी होती है, जल्दी से बताओ। Plant cell wall is made up of dash, तो किससे बनी होती है आपकी जो प्लांट की सेल वॉल है वो किससे बनी होती है? ऑप्शन नंबर ए है आपका काइटिन से, ठीक है, काइटिन। ऑप्शन नंबर बी है आपका सेल्यूलोज एंड पेक्टिन से। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी है आपका केवल आपका pectin only. Question option number D है आपका म्यूरिन से। तो जल्दी से फटाफट से बताओ, सभी को पता होगा इसका आंसर, जल्दी से बताओ। तो आपका जो प्लांट होते हैं, पौधे जो होते हैं, ठीक है, पौधे जो पौधे होते हैं उसकी जो सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति जो होती है, वो किससे बनी होती है? कोशिका भित्ति, very good, pectin and cellulose से बनी होती है बच्चे। पैक्टिन होता है उसके अंदर और सेल्यूलोज होता है उसके अंदर। ऑप्शन नंबर बी वाले सरासर सही है इसका आंसर, भाई सेल्यूलोज एंड पैक्टिन होता है। वेरी गुड भाई, शक्तिमान की तरह डोले दिखा दिए। तो क्या है आपका option number B is right answer, ठीक है, सेल्यूलोज एंड पैक्टिन। तो यहाँ पे आपके खत्म होते हैं। अब आपको पता ही होगा कि आपका छः घंटे लगातार मैथ्स, रीजनिंग और science की महा मैराथन आने वाली है, ठीक है, सभी को पता होगा महा मैराथन आने वाली है। तो कल रात को सात बजे से जुड़ना शुरू हो जाना जल्दी से फटाफट से, ठीक है। तो क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जय हिंद सभी को।